Hello BSc third year student, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BSc 3rd year zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है applied एंड Economic Zoology. दोस्तों इस सेमेस्टर में फर्स्ट यूनिट पैरासाइटोलॉजी मैं कवर कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल के अंदर जाकर देख सकते हैं। आज हम स्टार्ट करें सेकेंड यूनिट जो कि है Vector and Pests, जिसमें आज हम कवर करेंगे Rat के बारे में। तो हेडिंग डाल लीजिए Rat. यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो रोडेंट्स होते हैं हमारी फसलों पर, जैसे कि फल, फूल, सब्जियां तथा घर व गोदाम में रखे हुए जो अनाज है उनको अत्यधिक हानि पहुंचाते हैं। चूहा, गिलहरी व खरगोश ऐसे ही रोडेंट जीव हैं। भारत में लगभग चूहों की 100 जातियां पाई जाती हैं, जिनमें से 70 जातियां फैमिली म्यूरिडी ऑर्डर रोडेंसिया के अंतर्गत आती है। सभी प्रकार के चूहों को तीन वर्गों में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक चूहे ऐसे हैं जो कि खेतों में रहने वाले होते हैं, एक घर में रहने वाले होते हैं और एक खेत और घर दोनों में रहने वाले हैं। तो इस तरह से हम चूहों को तीन भागों में डिवाइड कर देते हैं। अगर हम इनके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें तो चूहे हमारे अनाज, फसलों व अन्य खाद्य वस्तुओं को अत्यधिक हानि पहुंचाते हैं। इसके अतिरिक्त ये अनेक घातक रोगों को भी फैलाते हैं, जिनसे प्रत्येक वर्ष लाखों व्यक्ति कालग्रस्त हो जाते हैं। इसलिए चूहे एक प्रकार से हमारे शत्रु हैं। यानी कि अगर सिंपली देखा जाए तो चूहे हमारे लिए काफ़ी नुकसानदायी होते हैं। अगर यहाँ पर देखा जाए नंबर फर्स्ट हेडिंग देख लीजिए, एज पेस्ट ऑफ क्रॉप्स। चूहे विश्व के प्रत्येक भाग में एक पीड़क, एक विकट पीड़क के समान है, जो कि हमारे अनाज, फसल व सब्जियों, डेयरी उत्पादों, बीज एवं पौधों को अत्यधिक हानि पहुंचाते हैं। एक सर्वेक्षण के अनुसार विश्व में लगभग 42,500 करोड़ चूहे हैं, जिनमें से 10,000 चूहे अकेले भारत में ही हैं। यदि चूहों की संख्या पर अंकुश ना लगाया जाए, इन्हें रोक ना लगाया जाए, तो पृथ्वी पर मनुष्य के खाने के लिए कुछ भी उपलब्ध नहीं होगा। इसके अतिरिक्त हमारे कपड़ों, चमड़े के सामान आदि को काट करके ये नष्ट कर देते हैं। चूहे प्रतिवर्ष 11.5% गेहूं, 5 से 25% मूंगफली, 4.5 टू 5.5% धान, 6% गन्ना, 14% मक्का एंड 5% नारियल की फसल को, नारियल की जो क्रॉप्स हैं उनको नष्ट कर देते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें वेक्टर ऑफ डिजीज़ के बारे में, रो, रोगों के वाहक के रूप में, तो चूहे कम से कम 32 डिजीज़ का ट्रांसमिशन करते हैं, संचारण करते हैं। इसमें लगभग प्लेग, टाइफस, ट्राइकिनोसिस प्रमुख है और इन रोगों से लगभग हर साल लाखों व्यक्ति कालग्रस्त हो जाते हैं। सो स्टूडेंट हेडिंग डाल लीजिए मेथड्स ऑफ Rat कंट्रोल। चूहों को कैसे नियंत्रित किया जा सकता है उसकी कई सारी विधियां यहाँ पर लिखी गई हैं, जिसमें सबसे पहला जो मेथड्स बताया गया है वह बाय अल्ट्रासोनिक वेव्स, अल्ट्रासोनिक तरंगों के द्वारा। हेनरी सिमन ने 1967 में अल्ट्रासोनिक तरंगों के द्वारा चूहों को मारने का सुझाव दिया और इसके प्रयोग से मनुष्य को किसी भी प्रकार की कोई भी हानि नहीं होती। खेतों व मैदानों में इस विधि के प्रयोग के लिए परीक्षण जारी है।
लेकिन ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, इसलिए इसका यूज़ नहीं किया जाता। ट्रैप्स नंबर सेकंड पर आता है जाल, ट्रैप्स। यह चूहों को पकड़ने की एक पुराना मेथड है, एक पुरानी विधि है। यह विधि घरों में चूहों को पकड़ने के काम आती है। काम आने वाले कुछ ट्रैप्स है जैसे कि bamboo bow and arrow trap. यह दक्षिणी भारत में प्रयोग में लाया जाता है। इसमें एक तिकोना बांस होता है जो बिलों व चूहों के मार्ग में लगा दिया जाता है। जैसे ही चूहा भोजन को पकड़ने इसके बीच में आता है, बांस की जो स्ट्रिप है वो सीधी होकर चूहे को फंसाकर मार देती है। नंबर सेकंड पर आता है पोट ट्रैप। यह 20 सेंटीमीटर व्यास व 17 सेंटीमीटर ऊंचाई वाला मिट्टी का एक गोल बर्तन है जिसके साथ लकड़ी की 30 सेंटीमीटर के पैग होते हैं। ढक्कन को भूमि पर मिट्टी पर इस प्रकार से रखते हैं कि जरा सा हिलने पर ही बर्तन के ऊपर गिर जाता है। यह पूरी तरह से बर्तन के ऊपर गिर जाता है और चूहे के लिए आहार को ढक्कन व बर्तन दोनों में रखा जाता है। आहार को छूने मात्र ही ढक्कन गिर जाता है और चूहा फंस जाता है। बायोलॉजिकल कंट्रोल, बिल्ली, सांप, नेवले अनेक पक्षी चूहों के भक्षक हैं, उन्हें मार देने वाले, उन्हें मारकर मारकर खाने वाले होते हैं। ये चूहों को मारकर खा जाते हैं। कुछ दफ्तरों में चूहों को मारने के लिए बिल्लियों को पालते हैं। खेतों को चूहों को मारने के लिए सांप अधिक सक्रिय होते हैं। नीलकंठ, उल्लू, गिद्ध आदि पक्षी भी खेतों व खुले स्थानों पर चूहों को मारकर खा जाते हैं। इसके बाद आता है नंबर फोर, केमिकल कंट्रोल, रासायनिक नियंत्रण। विभिन्न प्रकार के रासायनिक पदार्थ जैसे कि धूमक, प्रतिकर्षी, आकर्षी, रसायन वंध्यक व कृतकनाशी चूहों को मारने के काम आते हैं। जैसे यहाँ पर हम बात करें धूमक के बारे में, तो चूहों को मारने के लिए विभिन्न निम्नलिखित प्रयोग में सर्वाधिक प्रभावी होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड, इसे बिलों में पंप करने से पाँच मिनट के अंदर ही चूहा मर जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड, इसकी सूखी बर्फ़ के रूप में शीत ग्रहों व वेयर हाउस में जहाँ पर तापमान बहुत कम होता है वहाँ पर इसको प्रयोग करते हैं। कैल्शियम साइनाइड, यह अत्यधिक प्रभावी धूमक है जो कि वायु में नमी के संपर्क में आने पर हाइड्रोसाइनिन गैस बनाता है, किंतु मनुष्य व अन्य जंतुओं के लिए भी यह विषैला होने के कारण इसका प्रयोग अब रोक लगा दिया गया है। नंबर सेकंड पर आता है अट्रैक्टेंट एंड रिपेलेंट। चूहों के नियंत्रण के लिए इस पर बहुत कार्य हुआ है। इनकी सहायता से चूहों को एक ही स्थान पर आकर्षित करके यांत्रिक विधि या विषैला भोजन देकर मार सकते हैं। अनेक कंपाउंड जैसे कि ल्यूरोनाइट्राइट, एक्टिडियोन, साइक्लोहेक्सामाइड एंड ट्राईफिनाइलिटीन तथा मेलेथियोन प्रतिकर्षी का कार्य करते हैं और इनके प्रयोग से चूहों को खेत व घर से कुछ दिनों के लिए भगा सकते हैं। इसके बाद आता है रसोवंध्यक, केमोस्ट्रिलियंट्स। ये क्या करते हैं, जैसे कि फ्यूराडेंटीन एंड कोल्चिसिन, ये मेल एंड फीमेल चूहों में एक बाध्यता उत्पन्न करते हैं, राइट। श्रीवास्तव ने 1968 के अनुसार 10 ग्राम आटे में 0.25 ग्राम फ्यूराडेंटीन एंड 0 0 0.001 ग्राम कोल्चिसिन मिला करके चूहों को खिला चूहों के लिए रखना चाहिए। चूहों के बंध्यकरण के लिए एक नया रसायन जैसे कि ग्लिजोफेरॉल, जिसमें butane diol bismuthane and sulphonic acid ester होता है। भोजन में मिला जो जहर है, जो विष है, वो इस प्रकार का होना चाहिए कि चूहे उनके स्वाद व गंध से दूर ना भागें। इसके बाद नंबर फोर पर आता है रोडेंटिसाइड्स। चूहों को मारने के लिए काम में आने वाला जो रासायनिक पदार्थ होता है उसे हम बोलते हैं रोडेंटिसाइड। जैसे for example arsenic trioxide, barium carbonate, zinc phosphide and norbormide and un two red squirrel and thallium sulphate तथा सोडियम फ्लोरोएसिटेट चूहों को मारने के लिए प्रयोग में लाए जाने वाले एक तरीके से रोडेंटिसाइड्स हैं। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टर्माइट्स के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.